एक हेक्टिक लाइफ को चाहिए कुछ सुकून भरे पल, जंगलों के बीच, झील के किनारे, पीसफुल एटमॉस्फेयर में। ऐसी ही एक जगह है कोरबा छत्तीसगढ़ में, जंगलों के बीच बुका।
Hey friends, good morning from Buka. अगर आप बुका के बारे में नहीं जानते हैं तो मैं आपको कुछ बातें बता दूं। ये hasdeo-bango रिजर्वायर में बना हुआ एक टूरिस्ट स्पॉट है जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट द्वारा बनवाया गया है, जिसमें पीछे की ओर तो डेंस फॉरेस्ट है और सामने की ओर एक खूबसूरत लेक है। हम 2 दिन के कोरबा टूर में थे। कल हम सतरेंगा में थे और वहाँ की वीडियो अगर आप देखना चाहते हैं तो ऊपर दिए हुए लिंक में क्लिक कर सकते हैं। और सतरेंगा से निकलने के बाद रात को हम बुका के फॉरेस्ट का जो रेस्ट हाउस है यहाँ रुके हुए हैं। यहाँ पे 4 टाइप के स्टे एकोमोडेशन के टाइप्स हैं। जैसे हम जो रुके हुए हैं ये टेंट वाला, उसमें दूसरा है यहाँ lake house, Hasdeo house और ग्लास हाउस। बाकी 3 तो हमें मिल नहीं पाए थे because availability नहीं थी यहाँ पर। तो अभी हम टेंट में रुके हुए हैं जो भी बहुत अच्छा है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको पहले दिखा देती हूँ कि ये टेंट्स हैं कैसे, और अगर आपको ये बुक करना है तो इसकी कॉन्टैक्ट डिटेल्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। सो बेसिकली ये 4 टेंट्स दिए हुए हैं इसमें, और इन्हीं टेंट्स में हम स्टे किए हुए हैं, जिसके पीछे एक डेंस फॉरेस्ट है और सामने की ओर एक खूबसूरत lake. I don't feel कि वीकेंड स्पेंड करने का यहाँ आसपास इससे अच्छा कोई ऑप्शन हो सकता है। फूडिंग के लिए एक सेपरेट टेंट दिया हुआ है और बच्चों के लिए कुछ एक्टिविटीज़ यहाँ बनाई गई हैं। एक हॉर्स राइड भी अवेलेबल है, आप यहाँ बॉनफायर कर सकते हैं। ये सब यहाँ प्रोवाइड किया जाता है। सो कुछ एक्टिविटीज़ जोन है फॉर किड्स, ये है जो एक्टिविटीज़ जोन बनाए गए हैं फॉर किड्स। तो अगर आप अपने यहाँ फैमिली के साथ भी स्टे करना चाहते हैं तो it's very good option.
The most interesting part is कि अगर आप यहाँ एक्टिविटी कुछ नहीं भी करते हैं तो भी ये इतना सुकून भरा है कि आपका वीकेंड बहुत अच्छे तरीके से जाएगा। यहाँ पे बोट राइड्स अवेलेबल हैं जिसकी टिकट आप टिकट काउंटर और जो रिसेप्शन आप समझ सकते हैं यहाँ से कर सकते हैं। तो कुछ ऐसा है सुबह के वक्त बुका का नज़ारा।
सुनहरी धूप की किरणें, पानी पे बने हुए तरंग और उस पे चलती हुई नाव, साथ ही ठंडी ठंडी हवाएं। सुबह की इससे अच्छी शुरुआत तो हो ही नहीं सकती। लेक किनारे ये जो बिल्डिंग दिख रही है यही ग्लास हाउस है। ये पूरी कांचों से बनी हुई है, इसलिए यहाँ से लेक के नज़ारे बहुत अच्छे दिखते हैं। इसके बाजू में ही एक और बिल्डिंग है जिसे लेक हाउस कहा जाता है।
बुका जो है वो रायपुर अंबिकापुर हाईवे से हार्डली 5 किलोमीटर डी रूट होकर के अंदर की ओर है। ऑन the way आपको साइन बोर्ड मिल जाएगा और ये पूरा एरिया फॉरेस्ट डिपार्टमेंट द्वारा डेवलप्ड एंड मेंटेन्ड है। So this is the best part जब आप किसी फॉरेस्ट में स्टे करते हो कि आप मॉर्निंग वॉक के लिए जंगलों के बीच जा सकते हैं, जो कि हार्ड एंड फास्ट लाइफ में सिटीज़ में बिल्कुल नहीं हो पाता है।
ब्रेकफास्ट का वेट करते करते हम भी एक्टिविटी जोन में आ गए और इससे हमें हमारे बचपन की याद आ गई। सो ब्रेकफास्ट आ चुका है जो बहुत ही डिलीशियस है और उससे भी अच्छा है यहाँ का व्यू। ब्रेकफास्ट के बाद हमें रेडी होकर के बोट राइड के लिए जाना था, तो जब तक हमारी राइड शुरू नहीं होती है मैं आपको ड्रोन व्यू से दिखाती हूँ कि बोट राइड में दिखता कैसा है।
So after a pleasant stay in Buka and after breakfast हम सोच रहे थे कि पहले बोट राइड करेंगे, बट काफ़ी तेज़ धूप हो चुकी है और हमने कल सतरेंगा में भी बोट राइड की थी। तो मैं आपको एक व्यू दिखा देती हूँ कि कहाँ से बोट राइड होती है और वो कहाँ तक जाती है। आफ्टर that बुका का ये पार्ट यहीं फिनिश होगा और हम वापस अपनी रोड ट्रिप को कंटिन्यू करते हैं रायपुर जाने के लिए। देखते हैं यहाँ क्या मिलता है। तो ये बोट है, 15 सीटर है और हम केवल 4 ही लोग हैं और एक पीछे 10 सीटर बोट भी है, लेकिन वो 10 सीटर बोट कवर्ड नहीं है और धूप बहुत तेज़ हो गई है तो हम अभी मूड में नहीं हैं। और ये सारी बोट लेकर के आपको जाएंगी इस golden island के थोड़े पहले तक के। जो 15 सीटर बोट है उसकी प्राइस है 1500 रुपीज़ और जो 10 सीटर बोट है उसकी प्राइस है 1000 रुपीज़ और 1200 फॉर स्पीड बोट। ये लेके जाएंगी ये सामने जो आपको golden island दिख रहा है वहाँ तक के। इस golden island में आप बाय बोट भी जा सकते हैं, बट अभी ये मना कर रहे हैं, और इसके अलावा आप बाय रोड रूट भी जा सकते हैं। तो बस यही थी बुका की कहानी, एक खूबसूरत सी 2 दिनों का स्टे। और आप चाहें तो आसपास के अंदर वाटरफॉल है वहाँ भी जा सकते हैं, golden island जा सकते हैं। सो हम भी अब बस वापस जा रहे हैं बुका से। So till then take care, good bye.